कभी आपने ठेले पे idli dosa खाया है? वहाँ पे जो idli के साथ chutney देते हैं ना, बिल्कुल Watery टाइप, वही बनाने वाले हैं हम। ये chutney इतनी tasty होती है ना कि बिना सांभर के भी idli का टेस्ट बहुत ही बढ़िया आएगा। तो recipe को अंत तक ज़रूर देखिएगा और अच्छा लगे तो Subscribe भी कर दीजिएगा।
तो neer chutney बनाने के लिए सबसे पहले मैंने ले लिया है रोस्टेड ग्राम।
ये लगभग तीन चौथाई कप है भुना हुआ चना दाल,
इस recipe में हम कोकोनट के कंपैरिजन में चना दाल का इस्तेमाल थोड़ा ज़्यादा करने वाले हैं।
यानी कि तीन चौथाई कप चना दाल पे एक चौथाई कप के जितना कोकोनट है ये। मैंने फ्रेश कोकोनट का यूज़ किया है, आप चाहे तो जो ड्राई वाला कोकोनट होता है ना उसे भी ग्रेट करके यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद इसमें डालेंगे पाँच से छः हरी मिर्च, दो या तीन कलियां हम लेंगे करी लीव्स की। उसके बाद थोड़ा सा हम इसमें टैमरिंड यानी कि खटाई ऐड करेंगे। आधा इंच के हिसाब से हमने अदरक लिया है इसमें और एक गार्लिक यानी कि लहसुन लिया है। अगर आप लहसुन नहीं खाते तो इसे अवॉइड भी कर सकते हैं। नमक मैं थोड़ा ज़्यादा ऐड करूँगी इसमें, क्योंकि इसे पीसने के बाद हम इसमें ढेर सारा पानी जो ऐड करने वाले हैं, क्योंकि ये हमारी Watery टाइप की chutney है। अब इन सारी चीज़ों को हम डाल देंगे ग्राइंडर के जार में और फिर इसमें थोड़ा पानी ऐड करके एकदम स्मूथ पेस्ट तैयार कर लेंगे। तो यहाँ पे लगभग मैं आधा कप के हिसाब से पानी का यूज़ करूँगी। मिर्च मैंने पाँच से छः लिया है, आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ऐड कर सकते हैं। तो यहाँ पे हमारी chutney का स्मूथ पेस्ट तैयार है। इसे मैं एक बड़े बोल में ट्रांसफ़र कर लूँगी। अब जो ग्राइंडर जार में थोड़ी सी chutney चिपकी हुई है ना, उसमें भी हम पानी ऐड कर लेंगे और फिर इसमें डाल देंगे। तो ये chutney कितना थिक या कितना थिन चाहिए आप अपनी मर्ज़ी से उसे एडजस्ट कर सकते हैं, पर अगर idli खाना है तो उसके लिए थिन coconut chutney ही सही रहेगा। तो यहाँ पे एक चौथाई कप पानी और डाल दिया है। अब इसे अच्छे से मिक्स करेंगे और चलिए फिर तड़के की तैयारी करते हैं। तो तड़का बनाने के लिए यहाँ पे मैंने एक टेबलस्पून ऑयल को गरम कर दिया है तड़का पैन में। उसमें डाल दिया है राई, लाल मिर्च और कड़ी पत्ता। इन सबको मिक्स कर दीजिए और फिर डाल दीजिए हमारी chutney के ऊपर। chutney में तड़का डालने के बाद इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो यहाँ पे हमारी बहुत ही tasty neer chutney बनकर रेडी है। आप इसे idli के साथ सर्व कीजिए या फिर vada के साथ भी सर्व कर सकते हैं, लेकिन अगर dosa के साथ खा रहे हैं तो पानी थोड़ा कम डालिएगा। तो अगर आपको ये recipe अच्छी लगे तो Like कीजिए, फ्रेंड्स और फैमिली के साथ Share कीजिए और Tastyvegrecipe को Subscribe कीजिए। Thanks for watching, bye.